इस वीडियो के स्टार्ट पे जो आपने एक छोटा सा क्लिप देखा है इस तरहां की डॉकुमेंटरी वीडियो आपने इससे पहले यूट्यूब फेस्बूक या डिफरेंट तरहां के प्लैट्फॉर्म्स पे देखी होंगी अगर मैं documentary videos YouTube पे सर्च करूँ तो इसमे मुझे millions of views नजर आएंगे और अगर इन videos की earning की बात की जाए तो monthly thousands of dollars इनका revenue है आज की इस video में आपको बताने वाला हूँ कि आप इस तरह की complete videos सिर्फ canva को use करके किस तरह से बना सकते हैं यह जो video आपकी screen पे show हो रही है इसमें मैंने completely explain किया है कि आपको किन topics पे काम करना है कौन से topics expensive है, RPM क्या है, CPM क्या है और किन topics पे आपको अच्छी amount मिलेगी, किन topics पे आपको कम revenue generate होगा अगर आप आज ही content creation start करना जाते हैं, आप YouTube यह different तरह के platforms पे videos बना के डालना चाते हैं तो उससे पहले मैं आपको recommend करूँगा कि आप यह video ज़रूर देखें तो without wasting any time हम इस video editing series की चोथी video start करते हैं इससे पहले तीन videos already मुझूद हैं जिस पर मैंने completely पताया है कि video editing basic level से लेके different तरह के tutorial आपको मिल सकते हैं आप अगर इस पूरी series को देखना जाते हैं तो आप इस playlist पर जाके इस video को देख सकते हैं और इसका link मैं description में भी देदूँगा तो सबसे पहले आपको एक अच्छा साथ topic चाहिए उसके लिए आप chat GPT की भी help ले सकते हैं उसके अलावा आप different तरह की research भी कर सकते हैं उसके बाद आपको चाहिए एक अध़त अपने topic पे script तो मैंने time बचाने के लिए इसके साथ already script लिखवा ली है मैंने इसको एक high का message किया है जैने इसके बाद मैंने इसको बताया है कि मैं एक desert पे videos बनाना चाहता हूँ जो काफी ज़्यदा suspense और thrilling हो जैसे ही आपकी script ready होती है तो आपने script का voice over generate करना है तो उसके लिए मैं use करूँगा फ्लिकी AI आपने start for free कर देना है और एक new project files select करने इसका नाम देना है कोई भी नाम देने उसके बाद आपने simply plus के icon पे click करके एक अधर new add करना है यहाँ पे अपना person select करना है जिसकी voice आपको अच्छी लगे यहाँ से आप वो voice try कर सकते हैं उसके बाद आपने select पे click कर लेना है आपके वो वोईस यहाँ पे upload कर देनी है यह आपकी voice upload हो चुकी है यहाँ पे आपने voice add करने के बाद आपने add करने है अपने videos यानि कुसी भी तरह की videos या pictures तो मैं simply canva पे ही मुझे यह सारी videos मिल जाएंगी मुझे यहाँ से कहीं पे जाने की जरूर दी मैंने यहाँ पे कुछ topics search की है हुए मैंने यहाँ से यह delete इस वज़ आपके लिए परिशानी ना बने आपको यहाँ से यह सारे के सारे search term नजर आ जए इन्ही search term की basis पे थोड़ा सा manage explore करने के बाद यह सारी के सारी videos यहाँ से find किये अब ये सारी की सारी वीडियोज मैं यहाँ पर एड़ करता हूँ ये सारी की सारी वीडियोज मैंने यहाँ पर एड़ कर दी हैं सारी यहाँ की वीडियोज ही हैं कैनवा की ही ली गई हुई वीडियोज है जब आपने इनको add करना है इनका time आप यहाँ से adjust कर सकते हैं उसके बाद अब मैं इन वीडियो में से कुछ वीडियो के speed थोड़ी सी तेज करता हूँ जैसा कि इसकी speed में double कर देता हूँ इनकी speed double करने के बाद मुझे यहाँ पे एक छोटा सा effect और apply करना है वो है video section में ही camera overlay इन में से एक आदा effect में यहाँ पे apply करूँगा सबसे पहले इस वीडियो पर करूँगा इस वीडियो पर जैसे ही आएगा तो इसका time change हो जाएगा तो आपने इसका time उस वीडियो के end मताबिक करने ना है इसका एक second है तो आपने इसका time भी एक second करने ना है करके इसको इस वीडियो के उपर रख देना है इस तरह से उसके बाद आपने इसी transparency इतनी low कर देनी है कि आप कोन लगे कि यह आपकी पिछे वाली video completely visible है उसके बाद अगर आप किसी और वीडियो पे भी इस तरह का effect apply करना चाहरे हैं तो आप करें में अगर मैं आपको यह video चला कर दिखाओं तो यह इस तरह की video बनेगी अब आप कहेंगे इसमें तो उस तरह की ना thrilling voices है ना ही उस तरह की transitions है तो यह कैसे यह सब possible है सिर्फ और सिर्फ sound effects से इसी वरह से मैं आपको कहता हूँ कि sound effects बहुत focus करें sound effects एक बहुत important चीज़ है तो आप इस पे काम करते हैं sound effects पे जितने भी sound effects मैं यूज करूँगा मैं description में भी दे दूँगा और आपके सामने यहाँ पे जितने sound effects मैं यूज करूँगा वो यहाँ पे मैं upload करूँगा उनके नाम के साथ वो uploaded होंगे वो आप यहां से canva पे simply audio के section पे आएंगे वहां से आ के भी आप वो sound effects यूज कर सकते हैं otherwise आप वो sound effects किसी और जगा से भी download कर सकते हैं same name से तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे इसके sound effects adjust करता हूँ यहाँ से start करता हूँ मैं सबस्क्ता है झाल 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 यहाँ पे मैंने तक्रीमन ओल्मॉस्ट सारे के सांड एफेक्स एड़ कर दी हैं अब इन में ट्रांजिशन्स एड़ करने के बारी हैं इनके सेंटर में आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ट्रांजिशन्स का उप्शन नज़र आएगा तो मैं ज्यादा तर यूज और प्रेफर भी मैजिक एंड मॉव ही सकता हूँ अरी यह वीडियो और मॉस्ट रेड़ी है अगर आप इस वीडियो को मजीद लंबा करना चाते हैं तो इसमें मजीद सांड एफेक्स और स्टोक इमेजिस एड़ कर सकते हैं In the blistering heart of the desert, life teeters on the edge of survival amidst the shifting sands and relentless sun. As the scorching winds whisper secrets of forgotten civilizations, every step into the unforgiving wilderness unveils a tale of courage and peril, where each oasis conceals both salvation and danger, weaving a narrative of suspense and thrill beneath the endless, unforgiving sky. वीडियो देखना चाते हैं तो आप अपनी स्क्रीन पे मुझूद वीडियो पे क्लिक करके इस पूरी प्लेइलिस को देख सकते हैं इसमें तमाम तर टॉपिक्स कवर किये गए हैं वीडियो प्लेख मुझ। झाल बाया हैं